हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं हूँ राज और आप देख रहे हैं वन TIUTION। तो आज हम class twelfth political science book से राइज ऑफ पॉपुलर मूवमेंट्स को डिस्कस करने वाले हैं। इस चैप्टर की नोट्स दूँगा मैं। बहुत दिनों से कमेंट सेक्शन में कमेंट आ रहे थे कि सर आप political science के सेकंड बुक की सेवन एट नाइन चैप्टर को आप एक्सप्लेन कर दीजिए या फिर नोट्स दे दीजिए। तो मैं उन लोगों को कहना चाहता हूँ कि आप चैप्टर के नाम लिखा कीजिए, चैप्टर नंबर मत लिखिए, क्योंकि बहुत सारे सब्जेक्ट है, बहुत सारे चैप्टर्स है, तो मैं भी कंफ्यूज हो जाता हूँ कि आप चैप्टर चाहते कौन से। तो चैप्टर का नाम लिखा कीजिएगा, जो भी चैप्टर का एक्सप्लेनेशन चाहिए या फिर आपको नोट चाहिए, ठीक है। तो फटाफट आप स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूँ, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दे, ताकि हम जब भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और नोट्स को डिस्कस करें तो आपको वो वीडियो जल्द से जल्द मिल जाए। कोई भी डाउट हो, दिक्कत हो तो आप Instagram पे फॉलो कर सकते हैं। Instagram का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ और Instagram पे मैं रेगुलर अपडेट देते रहता हूँ। जैसे कि आज भी मैंने अपडेट दिया कि एग्जाम कब होने वाला है, क्योंकि आज ही निकल के आया कि एग्जाम कब होने वाला है, ठीक है। तो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि वन मार्क की क्वेश्चन सबसे पहले, in which state was the Chipko movement begin, यानी कि चिपको मूवमेंट कौन से स्टेट में सबसे पहले स्टार्ट हुआ था, उत्तराखंड, ठीक है। एक कोई भी एक ऑर्गेनाइजेशन बता दो फार्मर्स के, तो भारत किसान यूनियन। तो मैं सारे क्वेश्चंस को नहीं पढ़ रहा हूँ, इसकी पीडीएफ को मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो दलित पैंथर जो थे उसके आइडियोलॉजी क्या था तो वो बताना है ना, तो कास्ट सिस्टम को डिस्ट्रॉय करना था उनके आइडियोलॉजी। चिपको मूवमेंट का एक फीचर बता दो। तो इस तरीके के शॉर्ट क्वेश्चंस आपको पढ़ने हैं। उसके बाद आप देख लो कि ट्रू फॉल्स मैंने दे रखे हैं, ट्रू फॉल्स भी आराम से आप चाहो तो प्रिंट आउट करवा लो, या तो आप यहीं से पढ़ लेना, पीडीएफ में दे रहा हूँ लिंक में, आप डाउनलोड कर लेना और उसके बाद पढ़ लेना, ठीक है। फिर टू मार्क के क्वेश्चंस इस तरीके से आते हैं और ये वो सारे क्वेश्चंस हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, ठीक है। Where and when Dalit Panther were formed, तो कब और कहाँ पे ये दलित पैंथर जो ना वो फॉर्म हुआ था, तो इनके डिमांड क्या थे इसके बारे में। यहाँ दलित के स्पेलिंग थोड़ा सा मिस्टेक आप एडजस्ट कर लेना। Why did the Chipko movement, है ना, why did the Chipko movement started, ये क्यों स्टार्ट हुआ था, कैसे स्टार्ट हुआ, तो इसके बारे में मतलब लिखना है। तो ठीक है, ये सब लिख दो, मैंने बहुत ही शॉर्ट में आपको आंसर दे दिया है। तो ये सब सारे नोट जो है ना मैंने बहुत मेहनत से बनाए हैं और ये वो सारे क्वेश्चन हैं जो कि हर साल आते रहते हैं। ऐसा नहीं कि मैंने कुछ भी क्वेश्चन आंसर उठाया और डाल दिया, ये वो सब सारे क्वेश्चन आंसर हैं जो कि हर साल आते रहते हैं, ठीक है। तो इसमें से कोई भी देखो, यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे सेम एज लिख दिया है ताकि ये क्वेश्चन जो ना बार बार रिपीट हो रहा था, इसलिए तो मैंने यहाँ पे लिख दिया। आप उस क्वेश्चन को फॉलो करना, आपको मिल जाएगा, ठीक है। जैसे आप वो खत्म करते हो, कुछ फिल इन द ब्लैंक्स भी आते हैं, तो वो फिल इन द ब्लैंक्स भी मैंने यहाँ पे दे रखे हैं, जैसे कि a movement called dash protested against the building of dash dam on, uh, river Narmada, तो नर्मदा बचाओ आंदोलन और ये बिग डैम था, ठीक है।
फिर डॉक्टर बी आर अंबेडकर जो थे बिलोंग टू डैश, तो दलित कम्युनिटी के थे, है ना। तो ये सब सारे फिल इन द ब्लैंक्स आपको पढ़ने। फिर उसके बाद जैसे ही फिल इन द ब्लैंक्स खत्म होता है तो यहाँ पे चार मार्क का क्वेश्चन स्टार्ट होता है। तो चार मार्क के क्वेश्चन इस तरीके से हो सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे दलित पैंथर के बारे में है, उसके बारे में चार मार्क का आ सकता है, ठीक है। बी के यू के बारे में आ सकता है, यानी कि भारतीय किसान यूनियन के बारे में, तो ये कब स्टेब्लिश हुआ था, कैसे और किसने किया था, और यहाँ पे क्या क्या इश्यूज थे तुम्हारे, उन लोगों ने जो रेज किया था, जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी रेट्स को डिडक्ट करना चाहिए, फिर प्राइस ऑफ शुगर केन और मिल्क जो है ना शुड नॉट बी रेज्ड, यानी कि बढ़ाना नहीं है। एडुकेट कंपनसेशन इन केस अगर कोई नेचुरल डिजास्टर आता है तो government should take the responsibility, government को रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना होगा। फिर चिपको मूवमेंट का क्या था डिमांड, तो उसके बारे में यहाँ पे चार पॉइंट्स मैंने बहुत शॉर्ट शॉर्ट में लिख दिया है कि जो विलेजर क्या चाहते थे, है ना, वगैरह वगैरह। फिर नर्मदा बचाओ आंदोलन के बारे में है, तो ये सब सारे short question sorry four mark के क्वेश्चन से वुमेन्स का स्टेटस क्या है, सोशल स्टेटस, उसके बारे में भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सब आते रहता है। फिर डिस्क्राइब द मेन ऑब्जेक्टिव्स, उसके बारे में। और देखो इस साल जो थर्टी परसेंट सिलेबस रिड्यूस रिड्यूस हुआ है ना, उसमें से अगर कोई है तो वो नहीं पढ़ना है आपके लिए, ठीक है, वो कुछ उसको छोड़ देना है। तो मैंने तो ये पीडीएफ पहले ही बना रखा था, इसलिए वहाँ से वो टॉपिक्स छोड़ देना। और उस टॉपिक्स के आ, अगर चाहिए कि कौन सा कौन सा टॉपिक्स डिलीट हो गया तो उसके बारे में भी मैंने वीडियो बना रखी है, आप जाना प्लेलिस्ट में चेक करना, वो सब सारे वीडियोस आपको मिल जाएगा कि कौन सा कौन सा टॉपिक किस किस चैप्टर से काटा गया है, ठीक है। कोई भी दिक्कत हो ना तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, या फिर अगर मैं कमेंट सेक्शन में रिप्लाई ना भी दे पाऊँ तो मैं मुझे आप Instagram पे ज़रूर फॉलो कर लेना, वहाँ पे मैं रेगुलर अपडेट देते रहता हूँ। तो ये तो जैसे ही फोर मार्क का क्वेश्चन खत्म होता है उसके बाद तो सिक्स मार्क वाला क्वेश्चन आएगा। वो सब सिक्स मार्क वाले क्वेश्चन जैसे कि ये है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखो मैंने पहला ही क्वेश्चन जो है कि why did the Narmada Bachao Andolan oppose the dam project in the Narmada valley, तो ये क्वेश्चन सेम है twenty number twenty two number वाले क्वेश्चन जो कि फोर मार्क में लिखा और उतना लिख दोगे तो सिक्स मार्क के लिए सफिशिएंट है। तो ये सब सारे क्वेश्चन हैं जो कि सिक्स मार्क के लिए आपको इंपॉर्टेंट है। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। नोट को आप जाके डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर लेना। कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि किस तरीके की प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हो और कौन से कौन से चैप्टर से जो कि आपको नोट्स चाहिए, चाहे इंग्लिश हो, चाहे ऑल्टी हो, चाहे बिजनेस हो, चाहे अकाउंट्स हो, चाहे आर्ट्स के कोई भी सब्जेक्ट हो, आप बिंदास चैप्टर का नाम लिख देना, बस मैं उस चैप्टर की एक्सप्लेनेशन या फिर नोट्स मैं ज़रूर आपको प्रोवाइड करवाने की कोशिश करूंगा। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आने के साथ साथ समझ में भी आया होगा। पसंद आए तो मुझे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस चैनल पे, और अगर सब्सक्राइब कर लीजिएगा तो बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। आशा करता हूँ हम जल्दी हाजिर होंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए।